दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं supermarket jobs in New Zealand के ऊपर कि कैसे बिना एजेंट के, बिना किसी के हेल्प के आप New Zealand में supermarket jobs एप्लीकेशन कर सकते हैं। ठीक है, बाकी मैं supermarket भी आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। रिकवरी वीज़ा के थ्रू भी आप एप्लीकेशन कर सकते हैं, या फिर आप अगर विजिटर पे भी जा रहे हैं तो ऑप्शन होते हैं विजिट टू वर्क के लिए, वो सब मैं आपको बताऊंगा। सैलरी काफ़ी अच्छी यहाँ पे आपको मिलने वाली है। Minimum salary 4200 New Zealand dollar से लेकर मैक्सिमम 8200 new Zealand डॉलर तक आप अर्निंग कर सकते हैं, यानी कि 2 से 4 लाख पर मंथ। 20 से 24 मान के चलिए New Zealand डॉलर पर आवर का रहता है। Living cost, tax rate, medical insurance company क्या क्या देती है, ये सब चीज़ें बताऊंगा, पोजीशंस बताऊंगा, supermarket का नाम, एवरीथिंग। और एज लिमिट भी शेयर करने वाला हूँ। एज लिमिट, एजुकेशन कितना चाहिए, आईलेट्स चाहिए कि नहीं चाहिए। वैसे एजुकेशन की कोई खास रिक्वायरमेंट नहीं होती और एक्सपीरियंस भी बहुत हाई नहीं चाहिए, ट्रेनिंग भी ये प्रोवाइड कराते हैं। तो प्लीज़ वीडियो को अच्छे से एंड तक देखिएगा। हेलो दोस्तों, welcome to travel with Ayush Mehta. आज की जो वीडियो होने वाली है supermarket jobs in New Zealand के ऊपर हम बात करने वाले हैं, कैसे आप ऑनलाइन प्रोसेस कर सकते हैं खुद से, कोई भी एजेंट या एजेंसी, किसी भी कंसल्टेंट की मदद नहीं लेनी, इवन हमारी भी आपको इसमें नहीं लेनी, खुद एप्लीकेशन करना है। Because जो कंपनीज होती हैं, सुपरमार्केट्स होती हैं, वो डायरेक्ट अब जो अपनी वेबसाइट्स होती हैं उस पर भी या जो जॉब पोर्टल्स होते हैं उस पर वो रिक्वायरमेंट्स खुद डालती हैं और खुद ऑनलाइन एप्लीकेशन करना है। ठीक है, जो ऑनलाइन एप्लीकेशन कर सकता है, अपनी सीवी बना सकता है, सारा चीज़ें, वो आराम से जॉब के लिए भी एलिजिबिलिटी उसकी हो जाती है, आराम से वो अप्लाई भी कर सकता है। ठीक है, तो ये सब चीज़ें हम बात करने वाले हैं supermarket jobs in New Zealand के बारे में। और वीडियो शुरू करने से पहले बता दूं, अगर आपने अभी तक हमारा WhatsApp and Telegram group join नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में लिंक्स दे दिए, क्लिक करके ज्वाइन कर लीजिए। ठीक है, कुछ भी क्वेरीज देती आप टेक्स्ट कर सकते हैं। ये वैकेंसी हम नहीं कर रहे हैं, मैं आपको पहले बता दूं, ये ऑनलाइन प्रोसेस है और डिस्क्रिप्शन में सारी लिंक्स देने वाला हूं, XYZ A to Z everything, सारी चीज़ें प्लीज़ डिस्क्रिप्शन में चेक कर लीजिएगा। वर्क वीज़ा की कैटेगरीज हो गई और जो जो जॉब पोर्टल्स हैं, कम से कम 10 जॉब पोर्टल मैं आपको बताने वाला हूँ और सब चीज़ें बताऊँगा और एवरीथिंग, इवन टैक्स रेट भी बताने वाला हूँ। तो प्लीज़ वीडियो को अच्छे से एंड तक देखिएगा। साथ ही में आप हमें इंस्टाग्राम एंड फेसबुक यहाँ पर भी आप फॉलो कर सकते हैं, स्क्रीन पर आपको आईडी दिखाई दे रही है हमारी। ठीक है जी, अब हम अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं New Zealand work visa के ऊपर। ठीक है, New Zealand work visa 2023 आप कह सकते हैं, बट ओनली supermarket jobs के बारे में ही सब डिस्कस करूंगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा सब्सक्राइबर्स जानना चाह रहे थे और वो खुद जाना भी चाहते हैं New Zealand में और supermarket की ही जॉब करना चाहते हैं। supermarket में कोई भी पोजीशन मिल जाए, जैसे इंडिया में अगर आप कोई supermarket के अंदर वर्क कर रहे हैं तो आपके लिए काफ़ी अच्छा ये रहने वाला है। ठीक है, और मैं सबको समझाऊंगा और नेक्स्ट वीडियो में हम रिकवरी वीज़ा के बारे में भी बात करेंगे। इस समय New Zealand के वीज़े बहुत आ रहे हैं, सारी कंट्रीज़ में सबसे ज़्यादा वीज़ा New Zealand दे रहा है राइट now, तो वो भी मैं डिस्कस करने वाला हूँ। पहले बता देता हूँ कि कोई एजेंट नहीं, आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है। और सबसे बड़ी चीज़ लोग पूछ रहे हैं, is it true that there is a worker shortages in New Zealand? क्या वर्कर्स की शॉर्टेज है सच में New Zealand में?
यस, मेरा आंसर रहेगा बिग यस, ठीक है, because सच में वहाँ पे रिक्वायरमेंट्स है राइट now, और तभी वहाँ पे लोगों के विजिटर वीज़ा भी कन्वर्ट हो रहे हैं अगर एम्प्लॉयर की नीड है तो, या फिर आपने कोई लॉयर कर रखा है कुछ भी, तो आपका आराम से विजिटर टू वर्क कन्वर्ट हो जाता है। और मोस्टली वर्क वीज़ा 2 या 3 साल के होता है New Zealand का, जो एम्प्लॉयमेंट वीज़ा होता है 2 ईयर्स या 3 ईयर्स का होता है। तो इसमें आपको गाइडेंस भी देने वाला हूँ, समझाऊंगा भी, तो अच्छे से समझिएगा। अब सबसे बड़ी चीज़ कैसे हम फाइंड कर सकते हैं, how to find supermarket jobs in New Zealand from India. सबसे बड़ी चीज़ इंडिया से हम कैसे फाइंड करेंगे। कुछ supermarket पहले मैं आपको बता रहा हूँ, वो नोट कर लो, जो रिक्वायरमेंट्स निकालती हैं लोकल्स के लिए भी और फॉरेन वर्कर्स के लिए भी। पहले नंबर पे Woolworths, उसके बाद है Pak'n'Save, third number पे DH supermarket. ये भी बहुत अच्छी supermarket है जो इंडिया से, नेपाल, पाकिस्तान, बांग्लादेश से कैंडिडेट्स को New Zealand हायर करते हैं। वो भी कोई ज़्यादा कॉस्ट नहीं लेते। वीज़ा की फ़ीस जो होती है इनकी थोड़ी बहुत चार्जेस होते हैं, वो ये लेते हैं, और टिकट के जो होते हैं चार्जेस वो आपके होते हैं, ठीक है। टिकट का कोई भी कंपनी नहीं देती है, ये आपको माइंड में रखना है, बहुत रेयर, टिकट का आपको अपना ही रखना है, ठीक है। ये चीज़ें हो गई। <clears throat> और हर वीज़ा कैटेगरीज की अलग अलग फ़ीस है, ठीक है। किसी का 20,000 खर्चा है, किसी का 25,000 का वीज़ा का कॉस्ट है, डिपेंड करता है, ठीक है। 300 न्यूजीलैंड डॉलर भी है किसी की फ़ीस, किसी की 500 भी है, 800 भी है, तो डिपेंड करता है, ओके। और उसके बाद है एक काउंट डाउन करके है, ठीक है, ये भी एक अच्छी है, न्यू वर्ल्ड भी है, ये सब सुपर मार्केट्स हैं। एज लिमिट की बात करूँ तो कोई ऐसी खास एज लिमिट नहीं है, बट आपको प्रेफरेंस वाले में ध्यान रखना है जो प्रेफर करती है सुपर मार्केट्स। 24 से लेकर 50 ईयर्स, ये आपकी एज हो तो ज़्यादा बेटर है। 55 से ऊपर वालों को भी रखते हैं लेकिन बहुत रेयर रखते हैं। 24 से 50। सेकंड एजुकेशन, एजुकेशन की कोई खास रिक्वायरमेंट नहीं है। अगर आपने +2 कर रखी है, बैचलर भी कर रखी है, तो वो प्रोफाइल ओके है, ऐसा कोई इशू नहीं है। मेन है आपका एक्सपीरियंस। ये मैं नहीं कह रहा कि फ्रेशर्स जा सकते हैं, नहीं, फ्रेशर्स के लिए बड़ा मुश्किल है, ठीक है, क्योंकि कोई भी कंपनी या supermarket इतनी दूर से फ्रेशर्स को तो नहीं बुलाएगी, क्योंकि उनके पास भी वो अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं, लोकल्स उनको मिल जाते हैं। उनको चाहिए स्किल, कम से कम 2 साल का एक्सपीरियंस या 1 साल का हो, मिनिमम 1 ईयर या 2 या 3 ईयर्स, इतना अगर एक्सपीरियंस है तो आप आराम से एप्लीकेशन कर सकते हैं, कोई हाई एक्सपीरियंस नहीं है। बाकी वो आपको समझाएंगे, ट्रेनिंग भी देंगे, they will teach you, ठीक है, एवरीथिंग वो आपको सिखाएंगे, सारा चीज़ें बताएंगे। अब बात करें आईलेट्स, आईलेट्स की भी कोई खास इसमें रिक्वायरमेंट नहीं है, आईलेट्स नहीं चाहिए इसमें, कोई भी इंग्लिश टेस्ट नहीं देना होता। कनाडा में क्या वर्क वीज़ा में भी आज के टाइम में 4.5 या 5 बैंड या 4 बैंड ओवरऑल मांगते हैं, बट New Zealand में ऐसा कुछ अभी राइट now नहीं है, ठीक है, आप देख सकते हो। और <clears throat> बाकी चीज़ें बता दूँ, बेसिक इंग्लिश आपको आनी चाहिए कम से कम, ठीक है जी। और बाकी एक्सपीरियंस 1 से 2 साल का आपके पास हो, जैसे मैंने आपको बताया था, एक्सपीरियंस बेसिक रहता है, बाकी इंग्लिश आपकी बेसिक हो कि आप कम्युनिकेट कर पाओ। पोजीशंस की बात करूँ, क्या क्या पोजीशन supermarket में अवेलेबल हैं। पहले नंबर पे वेयर हाउस वर्कर, उसके बाद आपको पैकेजिंग की जॉब, कैशियर, क्लीनिंग की हो गई, क्लीनर जो होते हैं, फॉकलिफ्ट ऑपरेटर या फॉकलिफ्ट ड्राइवर आप कह सकते हो। उसके अलावा सुपरवाइजर, मेंटेनेंस स्टाफ की भी रिक्वायरमेंट रहती है। मैंने देखा है बहुत ज़्यादा वेजिटेबल्स या फ्रूट्स के काम रहते हैं, मोस्टली जो फ्रूट्स एंड वेजिटेबल का काम रहता है अंदर, ठीक है। बुचर्स की तो रिक्वायरमेंट रहती है, आपको पता ही है। स्टोर कीपर, स्टोर मैनेजर, ये थोड़ी हाई प्रोफाइल है, इनकी भी रिक्वायरमेंट्स रहती है, वो आपके एलिजिबिलिटी पे मैटर करता है। अब बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ की, बेसिक सैलरी कितनी है New Zealand के अंदर। तो मैं आपको समझा देता हूँ। बेसिक सैलरी आपको जो मिलेगी 4200 New Zealand डॉलर से लेके 8200 New Zealand dollar per month आपकी सैलरी रहेगी। पर मंथ मतलब मंथली सैलरी है, 4200 से 8200 New Zealand dollar. पर आवर की अगर बात करूं तो 20 to 24 New Zealand dollar per hour की वेज रहेगी, मिनिमम बता रहा हूं, इससे ऊपर भी हो सकती है। अगर आप ध्यान से देखो जो कीवी का काम करते हैं फार्म में, फ्रूट पिकिंग का, वो 300 से 400 New Zealand डॉलर डेली कमा रहे हैं, मतलब 20,000 रुपये कमा रहे हैं 400 के हिसाब से 20,000, क्योंकि New Zealand डॉलर इस समय थोड़ा डाउन हुआ है, 50 पॉइंट कुछ का है, 50 रुपये पकड़ लो, 50 से 51 रुपये का लगभग हो गया है राइट now, थोड़ा नीचे आया है, ठीक है। पहले थोड़ा ज़्यादा आपको सैलरी मिलती थी, बट अभी थोड़ा कम है, बट तब भी आप आराम से इंडियन रुपीज़ में 2 से 4 लाख रुपए supermarket में कमा सकते हो, इससे ऊपर नहीं बनती है। 2 से 4 लाख के बीच, मेल फीमेल हो कोई भी हो, 2 से 4 लाख बन जाते हैं। आपके हार्डवर्क पे डिपेंड करता है, ड्यूटी कितना कर रहे हो। 8 घंटे करोगे 2 लाख और 12 घंटे काम करते हो, ज़्यादा वर्क करते हो तो 4 लाख पर मंथ बन जाती है। अगर आप कीवी में काम करते हो तो आपको पता है कि 5 से लेकर 6-6 लाख लोग कमा रहे हैं पर मंथ, बट वो यहाँ हम डिस्कस नहीं कर रहे, राइट now हम डिस्कस कर रहे हैं ओनली supermarket Jobs, ठीक है। तो 20 से 24 New Zealand dollar per hour मिलेगा मंथली। 2 लाख के हिसाब से आप लगभग 4200 New Zealand डॉलर और 8200 New Zealand डॉलर कमाते हैं तो 4 लाख होता है इंडिया का। अब बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, living cost. Company medical insurance, transport और आपको लाइक ये सब चीज़ें प्रोवाइड कर देती है, ठीक है, बट फूड और अकोमोडेशन बहुत ही मुश्किल है आज के टाइम में, कंपनी नहीं देती है, तो वो आपको मैनेज करना पड़ेगा। फूड और अकोमोडेशन, फूड कहीं की ड्यूटी मिल सकता है, बट अकोमोडेशन आप मान के चलो आपका आएगा। तब भी एक लिविंग कॉस्ट, अच्छी लाइफ जीनी है, पर पर्सन कॉस्ट अगर मैं बात करूं तो 900 टू 1000 New Zealand डॉलर, यानी कि 50 से 60 हज़ार इंडियन रुपीज़ में एक इंसान New Zealand में पर मंथ आराम से खाना, रहना, घूमना, अपने इंटरनेट के चार्जेस, घूमना फिरना, कुछ भी extra expenses, overall living expenses या लिविंग कॉस्ट अगर आप कहो तो 900 टू 1000 NZD New Zealand dollar, आप इतना आपका खर्चा आएगा। अगर आप मान के चलिए कि ये 3 लाख रुपए कमाते हैं पर मंथ, तो आपकी सेविंग होगी 2,40,000 की पर मंथ, ठीक है। 60,000 आपका कट जाएगा खाने पीने रहने का, 2,40,000 आपकी क्या है, सेविंग है। ये एकदम अच्छे से समझा रहा हूँ, एकदम सिंपल लैंग्वेज में, ठीक है। अब बात करूँ सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो लोग अपने वीडियो में कभी कहते ही नहीं, ना पूछते हैं ना बताते हैं, टैक्स रेट। New Zealand का जो टैक्स रेट है, अगर आपकी सैलरी लाइक 4000 New Zealand डॉलर से ऊपर है पर मंथ की बात कर रहा हूँ, ईयरली आपकी 50,000 से अगर ऊपर जा रही, मान लीजिए 4300 4400 आप कमा रहे हो पर मंथ और आपकी सैलरी चली गई 50,000 New Zealand डॉलर से ऊपर एनुअली पर ईयर, तो आपका टैक्स रेट 30% है, 30 30% टैक्स आपको देना होता है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अगर इससे नीचे है तो फिर आपके टैक्स रेट कम हो जाते हैं, 18% ऐसा कुछ है। लेकिन मोस्टली लोग कोई भी 18% बहुत रेयर मिलेंगे आपको। हर कोई 5,000 7,000 न्यूजीलैंड डॉलर कमा रहा है पर मंथ, तो उसकी जो टैक्स रेट है उसका वो 30% है। बट टैक्स मोस्टली एम्प्लॉयर भरते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। कई बार एम्प्लॉयर भी आज के टाइम में भर रहे हैं, जैसे कि मोस्टली पेड बाय एम्प्लॉयर, ठीक है। अगर एम्प्लॉयर भर रहा है तो मैंने आपको क्या बताया, आपकी सेविंग 2,40,000 की होगी अगर आप 3 लाख कमाते हो तो, 60,000 लिविंग कॉस्ट निकाल के। और अगर टैक्स आप भरते हैं तो लगभग आप मान के चले आपके हाथ में 2 लाख रुपए ही आने वाला है, ये आपको ध्यान, 2,10,000 पकड़ लीजिए लगभग, तो इतना आपके हाथ में आएगा। अगर आप 3 लाख कमाते हो तो आपके हाथ में 2 लाख से लेके 2,20,000 आएगा, टैक्स, लिविंग कॉस्ट, खाना पीना रहना, एवरीथिंग सब निकाल के। अगर टैक्स भी आपको देना पड़ता है, और अगर टैक्स आपको नहीं देना पड़ता तो आप आराम से 2.5 लाख 2,40,000 सेविंग करेंगे पर मंथ। ये एकदम लोएस्ट सैलरी बता रहा हूँ, ये कोई मैक्सिमम सैलरी नहीं बता रहा। लोग 4-4 लाख रुपए कमा रहे हैं टैक्स निकाल के, 3-3 लाख रुपए कमा रहे हैं लिविंग कॉस्ट निकाल के। मैं उतनी बात ही नहीं कर रहा, मैं तो मिनिमम बोल रहा हूँ कि 2 से 2.5 तो कमाओगे आप एट एनी कॉस्ट, 2 से 2.5 आपको मिल जाएगा। बाकी सब चीज़ें एम्प्लॉयर देता है, मेडिकल इंश्योरेंस, ये सब चीज़ें। अब आपके स्क्रीन पे कुछ आपको न्यूजीलैंड वर्क वीज़ा की कैटेगरीज लिख के आ रही होंगी, ठीक है, ये देख लेना। और इसकी जो वेबसाइट है, लिंक है डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया, अभी मैं लेके भी चलूँगा, कुछ आपको दिखाता हूँ। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक्स दे दिए, दो लिंक्स दी हैं, और न्यूजीलैंड इमिग्रेशन की एक लिंक है, एक और एक साइट है, उसमें सारे जो न्यूजीलैंड के वर्क वीज़ा की कैटेगरीज होती हैं वो दी हुई हैं, उनकी फीसेस दी हैं, ठीक है, वो आप देख लीजिएगा। अब हम बात करें top job posting sites in New Zealand, कौन से जॉब पोर्टल्स हैं जो आपको हेल्प करेंगे न्यूजीलैंड आने में, चाहे वो इंडिया से कहीं से भी आ रहे हो, फॉरेन वर्कर्स कहीं से भी होने चाहिए, इंडियन, पाकिस्तानी, नेपाली, बांग्लादेशी, फिलीपींस, भूटान, ठीक है, कहीं के भी आप हो, वो मैटर नहीं करता। श्रीलंका के हो अप्लाई कर सकते हो, गल्फ में रहते हो, मिडिल ईस्ट में, दुबई वगैरह में, तब भी एप्लीकेशन कर सकते हो, क्योंकि किसी की मदद हेल्प नहीं चाहिए, आप समझो मेरी बात को, ठीक है। लोग यहाँ पे सीवी कवर लेटर बनाने के लिए पैसे बहुत लेते हैं, ठीक है, 7,000 5,000 रुपये लोग ले रहे हैं सीवी कवर लेटर के लिए, नहीं देना है। अभी एक जल्दी वीडियो आने वाली है जिसमें आपको मैं बताऊंगा free of cost New Zealand format की सीवी आप कैसे बना सकते हो, तो वो वीडियो को यार मिस मत करना। और किसी को पैसे नहीं देने, इवन मुझे भी 1 रुपये आपको नहीं देना है, इसीलिए ओपनली बता रहा हूँ मैं। और ये ऑफिस में बैठ के ही वीडियो बना रहा हूँ आपके लिए, जिससे आपके साथ कभी स्कैम ना हो और आपको इन्फॉर्मेशन सारी मिलती रहे। बाकी चलिए मैं आपको लेके चलता हूँ सीधा जॉब साइट्स पे, और आपको एक जॉब साइट या दो जॉब साइट दिखा देता हूँ थोड़ा एग्जाम्पल के लिए, जिससे कि आपको समझ में आ जाए। बाकी सब डिस्क्रिप्शन में लिंक्स दे दिए। तो चलिए चलते हैं सीधा हम लोग वेबसाइट की तरफ।
दोस्तों आपको न्यूजीलैंड इमिग्रेशन की साइट पे आ जाना है। आपके सामने मैंने ओपन कर रखी है, डिस्क्रिप्शन में सब लिंक्स दे दिए हैं, तो प्लीज़ चेकआउट कर लीजिएगा। यहाँ पे आपको वर्क वीज़ा कैटेगरीज में दिखाने वाला हूँ कौन कौन सी कैटेगरीज होती हैं। जस्ट आपको सिलेक्ट करना है, जैसे कि वर्क कैटेगरी, और अब जॉब ऑफर आपके पास है कि नहीं, तो आपको लिखना है do not have, नहीं है अभी तो, ठीक है। और कहाँ से आप ट्रैवल कर रहे हैं, मान लीजिए आप इंडिया से कर रहे हैं, बांग्लादेश, पाकिस्तान, जहाँ से भी कर रहे हैं। जैसे मैंने इंडिया डाल दिया, ऐसे करना है। आपकी एज मान लीजिए है 29, ये 21 है, ठीक है, ऐसे आपने डाल दिया, ठीक। आपके सामने वीज़ा की कैटेगरीज आ गई, ये सारी कैटेगरीज आप देख सकते हैं। ऑल वर्क वीज़ा पे भी जाके क्लिक कर सकते हैं। मान लीजिए कोई बहुत एज वाले जा रहे हैं, 49 जिनकी एज है, वो अप्लाई करना चाहते हैं, तो उनके अकॉर्डिंग ये सब मतलब वर्क वीज़ा कैटेगरीज आप देख पाएंगे सारे, ठीक है। ये ऑफिशियल साइट्स हैं और यहाँ पे ऑल वर्क वीज़ा पे भी जाके आप और चीज़ें देख सकते हो। ये सब चीज़ें डिस्क्रिप्शन में दे दी, लोग देते नहीं हैं। तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं skilled migrant category resident visa, care work force work visa, उसके अलावा स्टडी वीज़ा हो गया, या और भी वर्क वीज़ा यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे। जैसे कंट्री के अकॉर्डिंग डालें, जैसे कि इंडिया, लेंथ ऑफ स्टे जैसे कि आपको रहना है मोर देन 2 ईयर्स, एज आपकी है 36 to 45, filter करेंगे, आपके सामने ये 26 रिजल्ट्स आपको दिख रहे होंगे, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है, ये 26 रिजल्ट जो आपके सामने है। ये वर्क वीज़ा हो गया, स्टूडेंट वर्क वीज़ा है, वर्क टू रेसिडेंस वीज़ा है, ठीक है, पोस्ट स्टडी वर्क वीज़ा है जो वहाँ पर स्टडी कर चुके हैं, जो भी है कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद जो PSW मिलता है ना, वो भी इसमें मेंशन है। तो यहाँ पे वर्क वीज़ा की बहुत सारी कैटेगरीज आपको देखने को मिल जाएंगी, तो पता होना चाहिए कि कौन कौन सी कैटेगरीज होती हैं। तो इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, चेक कर लीजिएगा। दोस्तों फिर आपको जॉब साइट पे आ जाना है सीक, जो कि न्यूजीलैंड की नंबर 1 जॉब साइट है। सबसे पहले आपको इस पे आना है। प्लीज़ अनऑफिशियल साइट्स पे मत जाइएगा, स्कैम होने के चांसेस होते हैं। तो जो ऑफिशियल जॉब साइट्स हैं उस पर आपको जाना है। डिस्क्रिप्शन में सबके नाम दे दिए हैं, जस्ट आपको सर्च करके आप आ सकते हैं, या फिर मैं लिंक्स भी और शेयर कर दूंगा, डिस्क्रिप्शन में चेक कर लीजिएगा। वर्क वीज़ा कैटेगरी सब बता दी है, उनकी फ़ीस भी आप चेकआउट कर सकते हैं, किसकी कितनी फ़ीस है। यहाँ पर supermarket की जॉब्स निकली हुई है, आप देख सकते हैं। रिटेल असिस्टेंट चाहिए, ठीक है, ये हो गया। इसके अलावा और भी चीज़ है यहाँ पे आप देख सकते हैं, स्टोर मैनेजर हो गया वेस्ट ऑकलैंड में, ओके। और ग्रोसरी स्टोर जो मैंने आपको बताया था न्यू वर्ल्ड, यहाँ पे ग्रोसरी असिस्टेंट चाहिए न्यू वर्ल्ड supermarket के अंदर, ये इस पर क्लिक करेंगे। ये सब ऑफिशियल रहता है जी। स्टे ऑन वेबसाइट कर दीजिए, फिर इसका ऐप भी इंस्टॉल आप कर सकते हैं। 5 दिन पहले ये वैकेंसी आई है, देखिए न्यू वर्ल्ड में, ठीक है। ये supermarket, अभी हम सिर्फ supermarket Jobs के बारे में बात कर रहे हैं और कोई जॉब्स में हम डिस्कस नहीं कर रहे हैं। अप्लाई पे आप क्लिक करेंगे, ठीक है, क्योंकि बहुत लंबा स्टेप तो मैं नहीं बता पाऊंगा, पर आराम से कर सकते हैं। जॉब पोर्टल सबके वीडियो नहीं दिखाऊंगा क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। जैसे कि आप यहाँ पे आ गए, ओके, यहाँ पे सब चीज़ें दी होती हैं, अप्लाई आप कर सकते हैं। न्यू वर्ल्ड का ही है। ओके, मेन जो फेमस supermarkets हैं उसमें से एक है और सैलरीज काफ़ी अच्छी होती है, मैंने आपको ऑलरेडी बताया हुआ है। यहाँ पे रजिस्टर्ड होंगे आप पहले, उसके बाद रजिस्टर होने के बाद आगे प्रोसेस करके अपना जो CV है New Zealand फॉर्मेट का वो इनको शेयर करेंगे आप, ठीक है। ये बाहर से भी बुलाते हैं, जैसे कि देखिए न्यू वर्ल्ड हो गया, और मैंने जो आपको बताया था काउंटडाउन हो गया, DS supermarket हो गया, ये सब फॉरेन वर्कर्स को बुलाते हैं बाहर से, ठीक है। ये प्रूफ है, मैं आपको बता रहा हूँ। और दूसरी चीज़, सैलरीज अच्छी रहती है और जो CV है वो free of cost New Zealand format की खुद से बना सकते हैं। जल्दी वीडियो आएगी, उसको देख लीजिएगा, ठीक है। किसी को पैसा देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। तो इस पर आपको बहुत ज़्यादा जॉब्स मिल जाएंगी supermarket से रिलेटेड, ठीक है। ऐप भी इंस्टॉल आप कर सकते हो अगर आप चाहते हो तो। और भी यहाँ वैकेंसीज दिख जाएंगी। पार्क एंड सेव में आ जाइए, ऑनलाइन शॉपर चाहिए इनको, पार्क एंड सेव भी अच्छा supermarket है, ठीक है। यहाँ पे भी आपको आना है, सब चीज़ें दी हैं, इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी सारा चीज़ें आप अच्छे से पढ़ सकते हैं सीख के अंदर। ये आप इनकी साइट पे आ जाएंगे। ओके, करियर पेज पे यहाँ पे सब कुछ दिया है, क्या what are we looking for, ठीक है। यहाँ पे सब चीज़ें दी हुई हैं कि आप फिजिकली फिट होने चाहिए, हेल्थी होने चाहिए, आप हार्ड वर्किंग कैंडिडेट हो, आपको इंग्लिश में लिखना पढ़ना ये सब बोलना सुनना समझना आता हो, इंस्ट्रक्शंस जो दें वो आप फॉलो करें, ठीक है, और आप अच्छे से मेहनत करने वाले कैंडिडेट हो, बस ये सब मेन होता है। बाकी ये क्या क्या देंगे लिखा हुआ, यूनिफॉर्म देंगे और भी कुछ डिस्काउंट मिलते हैं स्टाफ को, ये वो चीज़ें, मतलब बहुत सारी चीज़ें दी हुई हैं। यहाँ पे फैसिलिटीज़ प्रोवाइड कराती है पार्क एंड सेव, ये भी फेमस supermarket है। इस पर भी अप्लाई करेंगे, रजिस्टर करना पड़ेगा। सेम जैसे इंस्टाग्राम नॉर्मल सोशल मीडिया चलाते हैं, जस्ट रजिस्टर करना होता है, यही सही तरीका है अप्लाई करने का, ठीक है। इसकी क्लोजिंग डेट देख लीजिए 7 जुलाई, 7 जुलाई से पहले अप्लाई करना है आपको, इसमें ये ध्यान रखना है आपको। ओके, तो ये आप देख सकते हैं बहुत साइट्स मिल जाएंगी यहाँ पे, मतलब बहुत सारी जॉब्स मिल जाएंगी। साइट्स तो डिस्क्रिप्शन में दी है, नंबर 1 पे इसी को मैं रखता हूँ हमेशा, ठीक है। New Zealand के लिए बेस्ट है सीक। बाकी हम चलते हैं अपनी सेकंड जॉब साइट की तरफ। दोस्तों ये सेकंड साइट पे हम आ गए हैं careers.government.nz, यानी कि New Zealand. supermarket हमने पहले सिलेक्ट कर रखा है जिससे कि आपको दिक्कत ना हो। यहाँ पे इंडस्ट्री क्वालिफिकेशन भी आप देख सकते हैं। बाकी यहाँ पे रिजल्ट आपके सामने दिख रहे हैं और यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा वैकेंसीज मिल जाएंगी बुचर्स की, डेमोन्स्ट्रेटर की, ठीक है। सैलरी काफ़ी अच्छी है बुचर्स की भी, मिनिमम देखिए यहाँ 23 से 25 न्यूजीलैंड डॉलर दिया हुआ है, ठीक है। Retail manager, baker, food and beverage factory worker, बहुत सारी वैकेंसीज मिल जाएंगी। जैसे food and beverage factory worker पे हम जाते हैं, क्लिक करेंगे आप, ये भी बहुत ट्रस्टेड साइट है, ठीक है, कोई स्कैम वगैरह यहाँ पे नहीं होता है। सैलरीज भी अच्छी मिल जाएंगी आपको। यहाँ पे क्या क्या आपको करना होता है, क्या क्या स्किल चाहिए, वर्किंग कंडीशन कैसी है, कैसे अप्लाई करना है, ओके, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए, सब कुछ यहाँ पे मेंशन है। और आराम से आप ये इनका कॉन्टैक्ट नंबर, इनकी वेबसाइट कंपनी की, डायरेक्ट विजिट करके अपनी जो CV है इनको आप सेंड कर सकते हैं। ये देखिए food and beverage factory workers में पैकेज फूड, ठीक है, कैसे काम होता है पैकिंग का, supermarket में या जैसे भी है आप देख सकते हैं। ये सब ट्रस्टेड हैं, ये कोई स्कैम वाली साइट्स नहीं है, ये सब सही प्रोसेस है और ये सच में supermarkets वहाँ की कंपनीज हायर करती हैं, डालती हैं, हमें वर्कर्स चाहिए। जो सही प्रोसेस फॉलो करता है इन्हीं सब में रेगुलर अप्लाई करेगा, उनका सिलेक्शन होगा, डेफिनेटली होगा। और खुद से करना है, किसी को एक रुपये नहीं देना, सीवी खुद से बनानी है, खुद से एप्लीकेशन करना है, खुद से अप्लाई करना है, इंटरव्यू देना है, उसके बाद सिलेक्शन होगा तो प्रोसेस जो एम्प्लॉयर होता है वो आपको सब बता ही देता है कि कैसे डॉक्यूमेंट सबमिट करने हैं, पहले ऑफर लेटर आएगा या परमिट आएगा, कॉन्ट्रैक्ट कब आएगा, कब अपॉइंटमेंट लेनी है, कब सबमिशन करने जाना है, सब चीज़ें बताते हैं वो लोग। ठीक है, तो एकदम सिंपल प्रोसेस। इतने बड़ी वीडियो का मकसद यही है कि किसी की मदद ना लेनी पड़े, कोई फ्रॉड स्कैम ना हो, खुद के भरोसे आगे बढ़ सके। और डिस्क्रिप्शन में ये सब लिंक्स दे दिया हूँ, कोई भी लिंक्स नहीं शेयर करता आज के टाइम में, सब बता के चले जाते हैं 6 मिनट की वीडियो बना के, बट मैं 25 मिनट की वीडियो बनाता हूँ, 30 मिनट की वीडियो बनाता हूँ, इसीलिए बनाता हूँ कि आपको एक एक चीज़ें दोस्तों बता सकूँ। ठीक है, तो कोई ये नहीं चाहता ना आपका मेरा टाइम ख़राब हो। ओके, फॉकलिफ्ट ऑपरेटर की भी अच्छी सैलरीज हैं, 24-25 तो कॉमन है, आपको मिलेगी। यहाँ पर रिटेल सेल्स असिस्टेंट की भी सैलरी बहुत अच्छी है, 48,000 न्यूजीलैंड डॉलर एनुअली है। ठीक है, क्रॉप वर्कर चाहिए यहाँ पर, बहुत रिक्वायरमेंट है न्यूजीलैंड के अंदर, आप खुद भी चेकआउट कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक्स इसकी दे दिया हूँ। दोस्तों अब नेक्स्ट साइट पे आ जाते हैं, Zora.com New Zealand की है, nz.zora.com आप सर्च कर सकते हैं। ये भी ट्रस्टेड है, जैसे सीख है, करियर्स वाली बता दी मैंने आपको, जोरा बता दी, ये सब ट्रस्टेड साइट्स हैं। यहाँ पे supermarket सर्च किया तो 1877 जॉब्स आपके सामने ओपन है 25 पेजेस के अंदर। अभी पेज नंबर 1 पे हम हैं। supermarket में देखिए पार्क एंड सेव, यहाँ पे भी इनको supermarket में सुपरवाइजर चाहिए, ग्रोसरी असिस्टेंट चाहिए। ठीक है, इस पर आप चेकआउट करेंगे, अप्लाई कर सकते हैं। स्टे ऑन वेबसाइट या फिर इनके ऐप भी इंस्टॉल करके आप रख लीजिए, सबसे अच्छा रहेगा सबके तीनों के। और उसके अलावा भी 8-9 साइट्स और दिया हूँ, वो भी आप ट्राई कर सकते हैं, बट ये मेन ट्रस्टेड वाली साइट्स होती हैं। व्यू एंड और अप्लाई फॉर जॉब, ठीक है, इस पर आप क्लिक करके अपनी मेल आईडी डाल सकते हो, बट मैं अभी आपको जल्दीबाजी में थोड़ा शॉर्टकट में दिखा दे रहा हूँ जल्दी से। ओके, इस पर आप आ जाओगे तो यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हो न्यू वर्ल्ड में। इसकी क्लोजिंग डेट है 12 जुलाई। न्यू वर्ल्ड ही बहुत ज़्यादा अलग अलग जॉब पोर्टल्स में निकाल के रखता है साइट्स। ठीक है, तो यहाँ से डॉक्यूमेंट में आप ये PDF भी डाउनलोड कर सकते हो, बाकी आप यहाँ से देख सकते हैं चीज़ें। ओके, उसके बाद आप क्विक अप्लाई में भी देख सकते हो, यहाँ पे फुल टाइम रिक्वायरमेंट है, बहुत सारी आपको रिक्वायरमेंट्स मिल जाएंगी supermarket के अंदर, new world, park and save, बहुत सारी। ठीक है, विंटन बॉटल, इस पर क्विक अप्लाई भी करोगे तो 9 जॉब्स कुछ आपको दिख जाएंगी जो एकदम जल्दी अप्लाई कर सकते हैं। पार्ट टाइम फुल टाइम मिलेगी, 26 New Zealand dollar, 36 New Zealand dollar ऐसे मिल रही पर आवर, 26, 36, 29। रिटेल फ्लोर वर्कर चाहिए इनको, बताइए 29 ऑलमोस्ट 30 दे रहे हैं। और पर आवर कितना काम करना, मिनिमम जो आपका वर्क रहेगा वो पर वीक 30 घंटे और मैक्सिमम 40 आवर्स रहता है। ठीक है, ये रिक्वायरमेंट्स में कोई एक्सपीरियंस, कोई क्वालिफिकेशन कुछ नहीं चाहिए।
वीकेंड्स पे भी वर्क करना पड़ सकता है, हार्ड वर्किंग कैंडिडेट हो, सब चीज़ें यहाँ लिखी हुई हैं। डे नाइट में भी आपको वर्क करना पड़ सकता है, फ्लेक्सिबल होना चाहिए। और ये यहाँ पर क्विक अप्लाई पे करेंगे तो आपको इनकी मेल आईडी नज़र आ जाएगी। जब आप इस पर रजिस्टर्ड होते हैं, यहाँ पे अपनी सीवी रिज्यूम यहाँ पे आपको डालनी होती है। ओके, इस पर आप करके सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ पे अपना करंट रोल जिसके लिए अप्लाई कर रहे हैं, phone number, mail ID, contact number, cover letter का यहाँ फॉर्मेट कॉपी कर लीजिएगा। ओके, तो आप यहाँ पे ईजिली एप्लीकेशन कर सकते हैं ज़ोरा पे भी New Zealand के लिए। ठीक है, बहुत सारी वैकेंसीज मिल जाएंगी। ये तो सिर्फ मैं supermarket की आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, अदरवाइज़ आप देखेंगे तो आपको 15-20 हज़ार जॉब ऐसी मिल जाएंगी अलग अलग साइट्स में। ओके, बाकी चलिए हम लोग चलते हैं उस तरफ। दोस्तों अनदर साइट पे हम आ गए हैं trademe.co.nz, यानी कि New Zealand की ही one of the best sites में से एक है। यहाँ पे हमने सर्च कर रखा है supermarket. supermarket की जॉब्स पे हम डिस्कस कर रहे हैं, और भी जॉब्स यहाँ पे आप फाइंड कर सकते हैं, बट मैंने आपको 4 जॉब पोर्टल दिखा दिए, वर्क वीज़ा कैटेगरीज दिखा दी, ठीक है, फीस वगैरह आप देख सकते हैं। और 4 जो जॉब पोर्टल दिखाए सबसे बेस्ट हैं। इसके अलावा 6 जॉब पोर्टल और हैं, 6 या 7 जॉब पोर्टल और मिल जाएंगे आपको, almost 10 to 12 job portals. Description में सब दे दिया, नाम लिंक्स दे दिए, चेक कर लीजिएगा, ठीक है, वरना वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी अगर एक एक जॉब पोर्टल में दिखाने लगूँ। तभी मैंने 4 दिखा दिया, वो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। क्वालिफाइड बेकर यहाँ पे चाहिए, ठीक है, बेकर की भी रिक्वायरमेंट है, ड्यूटी मैनेजर चाहिए। ओके, यहाँ पे न्यू वर्ल्ड हो गया, होप हो गया, और भी फ्रेश डायरेक्ट हो गया, बहुत सारे supermarkets मार्केट्स में या कंपनीज में रिक्वायरमेंट्स निकलती हैं। जैसे न्यू वर्ल्ड में निकली हुई फुल टाइम परमानेंट चाहिए इनको, supermarket असिस्टेंट, ठीक है, इस पर आप क्लिक करोगे तो डिटेल्स आपको मिल जाएंगी। परमानेंट चाहिए, लोकेशन दी हुई है। ओके, सैलरी €23 $23.65 रहेंगी, ठीक है, 23.65 रहेगी, $23.65। यहाँ पे 23.65 आपको न्यूजीलैंड डॉलर मिल रही है पर आवर की वेज। अच्छी अर्निंग आप कर सकते हैं। टाइमिंग आवर्स दी हुई है, ड्यूटीज़ दी हुई हैं, कांटेक्ट कर सकते हैं सीधा न्यू वर्ल्ड से। कांटेक्ट कैसे करना है, मैथ्यू मुलिन से करना है। आपको एप्लीकेशन आईडी भी दी हुई है, अप्लाई now का ऑप्शन भी आ रहा है, खुद अप्लाई now पे करके आप साइट पे डायरेक्ट पहुंच सकते हैं, ठीक है। तो अभी तो मैं बैक कर दे रहा हूँ, आपको और भी दिखा दे रहा हूँ कि यहाँ पे और भी वैकेंसीज देखने को मिल जाएंगी आपको। डिप्टी मैनेजर न्यू वर्ल्ड, उसके अलावा ये 4 स्क्वायर करके है, यहाँ पे भी ड्यूटी मैनेजर की रिक्वायरमेंट है। उसके अलावा supermarket असिस्टेंट तो दिखाया ही है कि बहुत है। शिफ्ट मैनेजर की सैलरी 30 से 35 New Zealand dollar per hour है। Produce assistant, park and save में बुचरी असिस्टेंट चाहिए, बुचर्स, बेकर्स, बहुत requirement, store keeper, packer, cleaner, cashier, ये सब जॉब्स यहाँ आपको देखने को मिल जाएंगी। तो I hope ये आपको समझ में आ गया होगा। सारे जॉब पोर्टल्स के लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी, सब समझा दिया है। 4 जॉब पोर्टल आपको खुद दिखाएं। तो चलिए चलते हैं हम लोग उस तरफ, वहाँ बात करते हैं।
A few moments later.
तो दोस्तों मैंने आपको जॉब साइट्स वगैरह दिखा दी हैं, एक दो दिखा दी हैं सैंपल के लिए, बाकी सब कुछ डिस्क्रिप्शन में दे दिया, लिंक्स दे दिए, चेकआउट कर लीजिएगा। जैसे कि सीख है .nz New Zealand, Trade Me है, न्यूवो है, जोरा है, Snap Hunt, work here .co.nz New Zealand, Grab Jobs, Indeed, Job Monster and Post Jobs Free. लगभग अगर देखा जाए तो मैं आपके लिए काफ़ी ज़्यादा जॉब पोर्टल्स मैंने आपके लिए रखे हैं। यहाँ पे ऑलमोस्ट 11 जॉब पोर्टल्स हैं, 11, ठीक है। मैंने 10 बोला था, मैंने 11 रखे हैं। तो ये सब ट्रस्टेड हैं। इंडीड पे थोड़ा ट्रस्ट कम कर सकते हो, लिंक्डइन है, इस पर भी थोड़ा सा कम ही करो, ऐसे तो 12 हो जाएंगे, लिंक्डइन को जोड़ दो। तो ये दो जॉब पोर्टल जो बता रहा हूँ, इंडीड और लिंक्डइन, इस पर कम अप्लाई करना, स्कैम ज़्यादा होते हैं। तो 10 जॉब पोर्टल हैं और हमेशा ध्यान रखना है कि जो कंट्री का ऑफिशियल जॉब पोर्टल है उस पर ही आपको एप्लीकेशन करना है प्लीज़। और लोग कहते हैं कि ऑनलाइन अप्लाई करने पे हमें रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा, तो मैंने पूछा आपने कितनी मेल करी, कोई कहता है हमने 10 मेल करी, कोई 20 मेल करी। मैंने कहा कुछ नहीं होगा, आपको 200-300 मेल करनी है और डेली 50 मेल करनी है। मिनिमम एक टारगेट बना लो कि डेली खाना खाते हो, डेली 50 मेल आपको करनी है, तभी कुछ रिस्पॉन्स मिलेगा। क्योंकि देखो कंपनी पागल नहीं है, कंपनी लोग वेबसाइट्स पर डालती है और उनकी रिक्वायरमेंट फुल क्यों हो रही है इतनी जल्दी, क्यों मतलब लोग शॉर्ट लिस्टेड हो जाते हैं, क्योंकि लोग ऑनलाइन मेहनत कर रहे हैं, अपनी सीवीज भेज रहे हैं, लोगों को रिस्पॉन्स मिलता है। बट बहुत सारे लोग आज के टाइम में एजेंट के भरोसे कि जाएंगे तो एजेंट के थ्रू जाएंगे, खर्चा कर लेंगे लाखों रुपए, लेकिन एजेंट के थ्रू जाना। भाई ऑनलाइन तो एक बार ट्राई करके देखो क्या जा रहा है, पैसे तो जा नहीं रहे, आपकी मेहनत जा रही है, सीखने को मिलेगा आपको। तो अप्लाई करो, रिस्पॉन्स मिलेंगे डेफिनेटली अगर आप अच्छे से मेहनत करते हैं तो। और आपके मेहनत पे ही आपका सिलेक्शन है, आपका करियर है, किसी को पैसे नहीं देने और ना ही किसी से कोई सीवी या कुछ भी बनवाना है। ये फर्स्ट थिंग आपको ध्यान रखनी है, आपके हाथ में आपकी लाइफ है। ये जॉब पोर्टल बता दिए, बाकी विजिटर वीज़ा से कन्वर्ट भी हो रहा है, अगर कोई विजिट वीज़ा पे भी जा रहा है न्यूजीलैंड तो वो आराम से कन्वर्ट करा सकता है आज के टाइम में। और विजिटर वीज़ा का सक्सेस रेशियो 90% है, लगभग 90% पकड़ के चलो कि इस समय है, इस राइट now. कोई भी इंडिया से अगर अप्लाई करता है या कोई कहीं बाहर से भी कर रहा है, इंडियंस के तो मैंने इतने वीज़े देखे न्यूजीलैंड के, आप बिलीव नहीं करोगे। इलेक्ट्रॉनिक वीज़ा होता है, आपको पता है, ई वीज़ा होता है, स्टैंप नहीं होता न्यूजीलैंड का विजिटर वीज़ा, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। बाकी वर्क वीज़ा के लिए तो प्रोसेस मैंने आपको बता दिया है, वर्क वीज़ा की कैटेगरीज ये सब डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। और मैं आपको भी ले भी गया था, जोरा ऐप पे ले गया, ZORA, ठीक है, JORA जो है, उसमें supermarket jobs लगभग लिख ली है, 1872 जॉब्स अवेलेबल हैं supermarket के अंदर, सिर्फ supermarket एक जॉब पोर्टल के अंदर। अगर आप अभी यही 10 में चले जाओगे तो आपको पता है कि यह हज़ारों जॉब्स आपको मिल जाएंगी, हज़ारों, आराम से 20 से 30 हज़ार आपको supermarket jobs मिलेंगी ईजिली, बता रहा हूँ, मिनिमम बता रहा हूँ, है तो 50,000 जॉब्स लगभग, लेकिन 20,000 to 30,000 jobs आपको मिल जाएंगी supermarket की ओनली। यहाँ सिर्फ supermarket का ही सर्च किया था तो 1800 से ज़्यादा जॉब्स अवेलेबल हैं। तो आप ये सोच लो कि बहुत जॉब्स है। देखो लिखे हुई supermarket assistant, butcher, pastry chef, ठीक है, cashier, cleaner, online assistant, टीम मेंबर, ठीक है, supermarket assistant Pak'n'Save में निकला है जो मैंने आपको बताई थी। और ऑकलैंड में भी बहुत सारे supermarket से अलग सी supermarkets भी हैं जो थोड़ा उतनी नामी नहीं है, वो भी हायर करती हैं। फुल टाइम काम है, यहाँ ड्यूटीज़ लिखी हुई हैं और एक्स्ट्रा बोनस इंसेंटिव सब मिलता है। तो एवरीथिंग आपको एकदम अच्छे से ट्रांसपेरेंसी के साथ बता दिया। वर्क वीज़ा की कैटेगरी, जॉब साइट्स, कौन कौन सी supermarkets है, कैसे अप्लाई करना है, खुद से कैसे अप्लाई करना है, किसी का भी कोई करियर काउंसलिंग, किसी को पैसे देने की ज़रूरत नहीं है। बहुत सारे एजेंट और यूट्यूबर आज के टाइम में करियर काउंसलिंग देने के लिए मतलब एक आपको गाइड करेंगे, उसमें आपसे 5 से 10 हज़ार रुपये लेंगे। 10-10 हज़ार रुपये लोग ले रहे हैं सिर्फ बात करने का, आपकी हेल्प करने का, बल्कि उसमें कुछ होना नहीं है, उनके पैसे बनने हैं। जैसे मैं आपको समझा रहा हूँ ऐसे वो भी समझाएंगे, ठीक है। तो वही चीज़ है जो फ्री में हो सकती है, अपने दम पे हो सकती है, करिए, क्योंकि मेहनत आपके हाथ में है, आप सब कुछ चीज़ें आपके हाथ में है। जो मेहनत वो करेंगे वही आप भी कर सकते हो अपने लिए, बल्कि बेटर आप कर सकते हो, ठीक है। क्योंकि देखो जो चीज़ मुझे नीड है वो मुझे पता है, वो मैं जल्दी फाइंड कर सकता हूँ आपसे भी ज़्यादा। तो इसी तरह आपको समझना है कि आप वो चीज़ कर सकते हो मुझसे भी ज़्यादा या कोई और एजेंट यूट्यूबर से भी ज़्यादा। सो that's why हम लोग कोई भी बात करने का या कोई चीज़ हेल्प करने का, कुछ भी डॉक्यूमेंट्स आप लोग भेजते हो चेक करने का, हम कोई भी एक रुपया नहीं लेते किसी से भी। करियर काउंसलिंग ये सब काम नहीं है। बहुत सारे यूट्यूबर और एजेंट कर रहे हैं, मोस्टली यूट्यूबर्स कर रहे हैं, तो थोड़ा बच के रहिए, अपना ऑनलाइन मेहनत कीजिए, खुद अप्लाई कीजिए। सीवी कवर लेटर के लिए पैसे देने की ज़रूरत नहीं है, साइट्स हैं, खुद बनाओ, पहली चीज़ सॉल्व हो गई, खुद अप्लाई करो। जैसे इंस्टाग्राम फेसबुक चलाते हो और सब कुछ खुद प्रोसेस कर सकते हो यार, मेल वेल चलाना आपको आता है ना, बस सिंपल सी बात है, कंपनीज को मेल तो करना है। अगर इंटरव्यू आती है, बेसिक इंग्लिश आती है, कम्युनिकेट करो। यूट्यूब पे दिया कैसे इंट्रोडक्शन वीडियो बनाते हैं या फिर कैसे इंटरव्यू देते हैं, ये सब चीज़ें आपको यूट्यूब पे मिल जाएंगी एवरीथिंग। और सबसे बड़ी चीज़, किसी का गाइडेंस आपको क्यों चाहिए पैसे दे के? फ्री में बहुत सारे लोग हैं, फ्री में जहाँ हो सकता करो। 5-10 हज़ार रुपये प्लीज़ बर्बाद मत करिए किसी से सिर्फ बात करने के लिए, 2 मिनट के लिए। बहुत सारे लोग हैं, बट ये सब चीज़ें हैं, तो प्लीज़ फ्री में हर चीज़ें हो सकती हैं अपने दम पे, ठीक। खुद ऐसा बनो। तो बाकी चीज़ें आपको सब कुछ बता दी है New Zealand supermarket jobs के बारे में कि कैसे supermarket jobs आप ढूंढ सकते हैं न्यूजीलैंड के अंदर, ठीक है, इंडिया से या कोई भी अदर कंट्रीज से, और कोई भी नेशनैलिटी एप्लीकेशन कर सकती है, सारा प्रोसेस बता दिया और आपके सब चीज़ें डिस्क्रिप्शन में दे दी, प्लीज़ डिस्क्रिप्शन चेकआउट कर लीजिएगा। तो अगर ये वीडियो पसंद आई हो, बड़ी मेहनत से ये वीडियो बनाई है आपके लिए कि आपको मोटिवेशन मिले, आपको मैं मोटिवेट कर सकूं, गाइड कर सकूं अच्छे से और आपको हेल्प कर पाऊँ कि बिना पैसे के भी आप मेहनत करें तो कुछ ना कुछ आपको मिल सकता है। ये मैंने इस वीडियो में आपको सिखाया और बताया है। तो कुछ भी अगर यार ज़रा सा भी अच्छा लगा हो मेहनत, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लेना, सेव रख लेना, लोगों को शेयर करो, उन तक ये वीडियो पहुँचे तो उनको भी पता चलेगा न्यूजीलैंड में हम कैसे अप्लाई कर सकते हैं, क्या वर्क वीज़ा कैटेगरी है। क्योंकि मोस्टली लोग आज के टाइम में लोग बताते हैं लेकिन डिस्क्रिप्शन में वो डिटेल्स नहीं डालते। जैसे मैंने देखिए लिंक्स दे दी आपको जॉब पोर्टल की भी, कि जस्ट क्लिक करके आप जॉब पोर्टल पे पहुंच सकते हो, जॉब पोर्टल का नाम भी पता चल गया, वर्क वीज़ा की कैटेगरीज पता चल गई। लोगों को पता नहीं कि भाई सिर्फ वर्क वीज़ा पर जाना, भाई कौन से वर्क वीज़ा पर जाना है, यहाँ 8 तरह की कैटेगरीज होती हैं वर्क वीज़ा में। तो ये चीज़ें मैंने बताई। विजिटर पे भी आप जा सकते हो, अगर जाते हो तो कोई आपका रिलेटिव रहता है तब भी आपके लिए ईजी है। सो ऑप्शंस काफ़ी सारे हैं, आप देख सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो सब चीज़ें बता दी हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबा लीजिएगा। ऐसी वीडियोस अब और ज़्यादा चैनल पर रेगुलर आने वाली हैं। थोड़ा सा हार्डवर्क में बिजी थे, बट राइट now अब वीडियोस आएंगी और आपके लिए ही आएंगी, ठीक है। तो ऐसे प्यार बनाए रखें। Thanks for watching. Video को देखने के लिए बहुत बहुत दिल से thank you, धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखें। Bye bye, see you, take care, stay safe, जय हिंद।